हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YCP English Mantra में। गाइस, कभी-कभी हमें अपने डे टू डे लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं, जैसे मैं इस कानून से अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ, मैं तुम्हारी चालों से अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ, ज़्यादातर पुलिस वाले अपराधियों के कारनामे से वाकिफ़ होते हैं। तो जब कभी बोलने होते हैं आपको ऐसे सेंटेंसेस जहाँ पर कहा जाए किसी इंसान या किसी चीज़ से अच्छी तरह से वाकिफ़ होना, तो वहाँ पर हम यूज करते हैं get wise to someone or something. It means to become fully aware of someone or something. इसका हिंदी मीनिंग है किसी इंसान या किसी चीज़ से अच्छी तरह से वाकिफ़ होना या अच्छी जानकारी होना। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। Now the first one is, मैं तुम्हारी चालों से अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। I get wise to your tricks. I get wise to your tricks. Now the next one is, मेरा भाई इस नौकरी से अच्छी तरह से वाकिफ़ नहीं है। My brother does not get wise to this job. My brother does not get wise to this job. Now the next one is, वह मेरे प्लान से अच्छी तरह से वाकिफ़ है, इसलिए वह इसे ज्वाइन करना चाहता है। He gets wise to my plan, so he wants to join it. He gets wise to my plan, so he wants to join it. Now the next one is, ज़्यादातर पुलिस वाले अपराधियों के कारनामे से वाकिफ़ होते हैं। Most of police get wise to criminals doings. Most of police get wise to criminals doings. Now the next one is, मैं इस कानून से अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। I get wise to this law. I get wise to this law. Now the last one is, चोर को इस घर की अच्छी जानकारी थी। The thief got wise to this house. The thief got wise to this house. That's it friends, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो ये करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, वह इस दवाई से अच्छी तरह से वाकिफ है। तो गाइज, इस सेंटेंस का इंग्लिश क्या होगा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.